Hello everyone, myself Chandni Pandey, मैं आप सभी का EXAM Master में स्वागत करती हूँ। तो कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग एकदम अच्छे से होंगे। तो यहाँ पे आज आपका ये दूसरा वीडियो है और मैं इसमें आप सभी का रिकॉर्ड करने वाली हूँ या फिर मैं आप सभी को बताने वाली हूँ क्या भूगोल के बेहतरीन ट्रिक के बारे में। किसके बारे में? भूगोल के बेहतरीन ट्रिक के बारे में यहाँ पे मैं आप सभी को बताने वाली हूँ। ओके, और आप लोग रेडी हो जाओ, एक ऐसे दो बेहतरीन ट्रिक मैं आप सभी को बताने वाली हूँ जिससे आपके एग्जाम में बहुत ही ज्यादा पूछे जाते हैं। ठीक है, तो ट्रिक को बताने से पहले मैं मैं आप सभी को यहाँ पे कुछ Unacademy के बारे में बता देती हूँ। Unacademy के बारे में ये बताना है कि Aim KVS-PRT का नया बैच चालू हो रखा हो गया है, 28 जुलाई से जो है चालू हो गया है। ठीक है, और जिसको भी ये कोर्स परचेस करना है वो हमारा कोड यूज करके EMLIVE, ठीक है, EMLIVE हमारा कोड यूज करके जो है इस कोर्स को यहाँ पे परचेस कर सकते हैं। ठीक है, आगे हम चलते हैं अपने बेहतरीन ट्रिकों के ऊपर। तो आपका जो है यहाँ पे आज मैं बताने वाली हूँ, पहला ट्रिक है भारत के कर्क रेखा वाले राज्य। भारत में जो है कर्क रेखा वाले राज्य के बारे में यहाँ पे मैं आप सभी से बात करने वाली हूँ। ठीक है, यहाँ पे भारत में होगा, ठीक है, यहाँ पे मैं लिख देती हूँ भारत में कर्क रेखा वाले राज्य के ऊपर यहाँ पे बात होगी। कर्क रेखा की जब बात होती है तो कर्क रेखा के बारे में हर कोई जानता है, थोड़ा सा मैं बताऊंगी कर्क रेखा के ऊपर बात जो है थोड़ा सा मैं बताऊंगी क्या है कर्क रेखा। आप सभी को पता है पृथ्वी जो है हमारी, इसमें दो रेखाएं जो है यहाँ पे बांटी गई हैं। जो कौन सी दो रेखाएं जो है इसमें बांटी गई हैं, एक अक्षांश रेखाएं और एक देशांतर रेखाएं। क्या? एक अक्षांश रेखाएं और एक देशांतर रेखाएं, है ना। अक्षांश रेखाओं में आप सभी को पता है जो जीरो डिग्री वाली जो रेखा होती उसको हम यहाँ पे क्या बोलते हैं, विषुवत रेखा। क्या बोलते हैं उसको? विषुवत रेखा, या फिर इसको इंग्लिश में हम इक्वेटर बोलते हैं। इंग्लिश में क्या बोलते हैं इसको? इक्वेटर बोलाते हैं। ठीक है, इसके अगर साढ़े तेईस डिग्री के ऊपर में जाओ, क्या अगर साढ़े तेईस डिग्री के ऊपर में जाओ, देखो ये वाला पार्ट क्या है आपका, सदर्न स्फीयर है, है ना। ये क्या है, दक्षिणी गोलार्ध है, और ये क्या है, उत्तरी गोलार्ध है। ये क्या है, दक्षिणी गोलार्ध है। मैं यहाँ पर लिख देती हूँ, ये क्या है, दक्षिणी गोलार्ध है, और ये क्या है, उत्तरी गोलार्ध है।
ये उत्तरी गोलार्ध है, ठीक है। उत्तरी गोलार्ध के साढ़े तेईस डिग्री अगर आप ऊपर देखते हैं, ठीक है, साढ़े तेईस डिग्री रेखा जो होती है उसको हम यहाँ पे कर्क रेखा के नाम से जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं? कर्क रेखा के नाम से जानते हैं। और जो हमारा भारत है वो उत्तरी गोलार्ध में है, और जो हमारा भारत है वो कहाँ है? उत्तरी गोलार्ध में है। और कर्क रेखा जो है हमारे भारत के बीचों बीच हो, बीचों बीच से होकर ही गुजरती है, ठीक है। ये जो है बीचों बीच से होकर जो है ये गुजरती है कर्क रेखा। और इसी में हम जानेंगे यहाँ पे कर्क रेखा जो है भारत के कितने राज्यों से होकर ये गुजरती है, इसके बारे में मैं यहाँ पे बताने वाली हूँ, ठीक है। कर्क रेखा के अगर आप ऊपर साढ़े छाछठ डिग्री पे जब आप जाते हैं, साढ़े छाछठ डिग्री पे जाते हैं तो यहाँ पे आपको क्या मिलेगा? आर्कटिक रेखा, आर्कटिक वृत्त मिलेगा, आर्कटिक वृत्त मिलेगा, ठीक है। यही नीचे की ओर अगर जाते हैं तो नीचे की ओर अगर हम जाते हैं साढ़े तेईस डिग्री पे तो यहाँ पे क्या मिलेगा आपको? मकर रेखा, मकर रेखा, Tropic of Cancer, Tropic of Capricorn, ठीक है। उसके और नीचे जाओगे तो यहाँ पे साढ़े छाछठ डिग्री पे क्या मिलेगा? अंटार्कटिक रेखा। क्या मिलेगा? अंटार्कटिक, अंटार्कटिक रेखा, वृत्त बोलते हैं, रेखा नहीं बोलते हैं, ठीक है। अंटार्कटिक वृत्त मिलेगा, ठीक है। तो यही इसी के बारे में आप सभी को बताने वाली हूँ, थोड़ा सा शॉर्ट में बताई हूँ, बाकी तो समझाने चलो तो एक घंटा चला जाएगा, ठीक है। तो इसके बारे में यहाँ पे आप सभी को बताने वाली हूँ ट्रिक, ठीक है। चलो इसके बारे में यहाँ पे हम मैं आप सभी को बताती हूँ। देखो ट्रिक क्या है, मित्र पर गमछा झार। मित्र पर गमछा होता है ना, गमछा किसको बोलते हैं सभी को पता होता है। ये जो लोग लड़के लोग खासकर होते हैं वो जो टॉवेल ऊपर रखते हैं उसको ही गमछा बोलते हैं, है ना। वो टॉवल जो है कंधे पे दादा लोग जो होते हैं वो लेकर चलते हैं, उसी को क्या बोलते हैं, गमछा बोलते हैं ना। मित्र पर गमछा झार। तो यहाँ पे देखो मी का मतलब क्या हो गया, मी का मतलब क्या हो गया मिजोरम। मित्र त्र का मतलब क्या हो गया त्रिपुरा। पर का प मतलब क्या हो गया पश्चिम बंगाल। र का राजस्थान, ग का गुजरात हो गया, म का मध्य प्रदेश हो गया, छा का छत्तीसगढ़ हो गया, झार का क्या हो गया झारखंड हो गया, ठीक है। इसके बारे में यहाँ पे आप सभी को जानकारी मिल गई। पूरे जो है आठ राज्य से होकर ये गुजरती है। कर्क रेखा जो है भारत में पूरे आठ राज्यों से होकर ये गुजरती है। ट्रिक याद कर लेना, मित्र पर गमछा झार, मिजोरम, त्रिपुरा, पश्चिम बंगाल, राजस्थान, ठीक है, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और झारखंड, ये पूरे आठ राज्य हैं। अब हम चलते हैं आगे कुछ एक खास चीजों के बाद, खास के ऊपर। क्या खास है यहाँ पे देखिए, यहाँ पे खास ये है जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के बारे में हर किसी को पता रहता है, है ना। जी ट्वेंटी के बारे में जो है बहुत लोगों को जानकारियां होती हैं, लेकिन उनको ये जानकारी बहुत ही कम हो जाती है क्योंकि जी ट्वेंटी के अंदर कितने सदस्य आते हैं। लेकिन जी ट्वेंटी के सदस्य के बारे में जानकारी लेने से पहले पहले कुछ जी ट्वेंटी के बारे में जानकारी ले ली जाए, ठीक है। पहले कुछ जो है जी ट्वेंटी के बारे में यहाँ पे जानकारी ले ली जाए। तो चलो यहाँ पे जो है जानकारी लिया जाता है। जी ट्वेंटी की जब बात करती हूँ, जी ट्वेंटी की जब बात की जाती है, इसकी स्थापना 1999 में की गई थी। कब? उन्नीस सौ निन्यानवे में किया गया था जी सेवन के द्वारा। किसके द्वारा? जी सेवन के द्वारा जो है 1999 में जो है जी ट्वेंटी की स्थापना की गई थी। इसके अंदर पूरे 19 देश और एक यूरोपीय संघ आते हैं, मतलब टोटल यहाँ पे 20 सदस्य देश आते हैं। कितने आते हैं? 20 सदस्य देश जो है इसके अंदर आते हैं। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? इसका हेडक्वार्टर जो है कोई सुनिश्चित नहीं रहता है, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर जो है कहीं पे सुनिश्चित नहीं रहता है, कहाँ पे होगा कहाँ पे नहीं होगा। लोग जो बोलते हैं जर्मनी होता है, लेकिन जर्मनी नहीं होता है। आगे की बात करें, जी ट्वेंटी ट्वेंटी में सम्मेलन मेजबानी कौन किया था? 2020 में जी ट्वेंटी की मेजबानी कौन किया था? सऊदी अरब। कौन से देश ने किया था? सऊदी अरब ने किया था। लेकिन ये ट्वेंटी में जो है कोरोना के वजह से वर्चुअल हुआ था। क्या हुआ था? वर्चुअल मीटिंग यहाँ पे रखी गई थी, ठीक है। उसके बाद 2021 में कौन करने वाला है? रोम। रोम कहाँ है भाई? इटली। कौन? इटली में, ठीक है। 2022 में कौन करने वाला है? इंडोनेशिया। कौन करने वाला है? इंडोनेशिया, ठीक है। उसके बाद 2023 में कौन करने वाला है? हमारा भारत महान, हमारा भारत करने वाला है 2023 में जी ट्वेंटी की मेजबानी, ठीक है। तो ये जो है याद करे रहना, ये एग्जाम में ज्यादा पूछता है, ठीक है, कि जी ट्वेंटी का 2020 में मेजबानी कौन किया, जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की मेजबानी 2020 में किसने की थी? ऑप्शन दिया रहेगा तो लगाना है सऊदी अरब, और इसमें जो है वर्चुअल मीटिंग की, की गई थी, ठीक है। उसके बाद जी ट्वेंटी का शिखर सम्मेलन 2021 में कौन किया था? इटली ने किया था। कहाँ पे? रोम में। उसके बाद 2022 में किसने किया? किस कौन कर रहा है? इंडोनेशिया कर रहा है। इंडोनेशिया की जब बात आती है तो खास बात ये आती है इंडोनेशिया की, इंडोनेशिया में जो है ये क्या है? द्वीप है। इंडोनेशिया क्या है? एक द्वीप है, एक क्या है? आइलैंड है। इसमें जो है लगभग तीन हजार के लगभग इसमें द्वीप पाए जाते हैं। इसीलिए जो है पूरे दुनिया में सबसे ज्यादा द्वीपों का समूह कौन सा माना जाता है? इंडोनेशिया। द्वीपों का समूह, बहुत लोग कंफ्यूज होते हैं द्वीपों का समूह और सबसे बड़ा द्वीप में, ठीक है। द्वीपों का समूह जो है इंडोनेशिया और सबसे बड़ा द्वीप जो है ग्रीनलैंड माना जाता है, ठीक है। और सबसे सबसे ज्यादा मुस्लिम आबादी भी जो है वो कहाँ पे है? इंडोनेशिया में है। उसके बाद ये 2022 होगा, ठीक है। उसके बाद 2023 में जो है हमारा भारत करेगा इसकी मेजबानी। चलिए यहाँ पे चलते हैं अपने ट्रिक के ऊपर, ठीक है। चलते हैं अब यहाँ पे हम लोग ट्रिक के ऊपर। ट्रिक क्या है यहाँ पे देखिए, गुरुजी सीता अब एसएससी एफसीआई में जॉब करती है। गुरुजी ने हमसे पूछा कि बे, बेटा बताओ सीता क्या करती है, तो आपने बोला कि गुरुजी सीता अब एसएससी एफसीआई में जॉब करती है। तो इंग्लिश वर्ड को लेना है, मैं हिंदी जान कर लिखी हूँ जिससे आप लोगों को थोड़ा सा ज्यादा समझ में आए, लेकिन इंग्लिश वर्ड में केवल फोकस करना है। गुरुजी में कितने देश आते हैं? पूरे छह देश आते हैं। जी का मतलब क्या हो गया? जर्मनी। यू का मतलब क्या होगा? यूएसए। आर का मतलब रशिया, यू का मतलब यूके, जे का मतलब जापान और आई का मतलब क्या हो गया? इंडिया, ठीक है। अच्छा एक चीज और बताना था आप सभी को, जी ट्वेंटी का, जी ट्वेंटी का जो अध्यक्ष है वो कौन है? अभी हाल ही में वर्तमान अध्यक्ष कौन है जी ट्वेंटी के? शिंजो ओम्बे, ठीक है। शिंजो ओम्बे ये कौन है? जापान के वर्तमान प्रधानमंत्री हैं, ठीक है। जी ट्वेंटी के अध्यक्ष के बारे में जो है अभी मैं वहां पे लिख दूंगी, नहीं तो आप लोग लिख लेना। वर्तमान अध्यक्ष कौन है? शिंजो ओम्बे हैं, जो जापान के वर्तमान प्रधानमंत्री हैं, ठीक है। आगे की बात करते हैं यहाँ पे, आगे की बात यहाँ पे किया जाता है। देखिए सीता का क्या हो गया? एस का मतलब साउथ अफ्रीका, आई का मतलब इंडोनेशिया, टी का मतलब तुर्की और ए का मतलब क्या हो गया? ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। उसके बाद ए भी आता है। अब सीता अब एसएससी एफसीआई में जॉब करती है, तो अब का मतलब क्या हो गया? ए का मतलब अर्जेंटीना और बी का मतलब क्या हो गया? ब्राजील, ठीक है। उसके बाद एसएससी आ गया, एसएससी का क्या हो जाएगा? एस का मतलब क्या हो गया? साउथ सऊदी अरबिया, एस का मतलब फिर क्या हो गया? साउथ कोरिया और सी का मतलब क्या हो गया? कनाडा, ठीक है। उसके बाद एफसीआई आता है, एफ का मतलब क्या हो गया? फ्रांस, सी का मतलब क्या हो गया? चाइना, आई का मतलब क्या हो गया? इटली। और मैं मैं जॉब करती है, एम ई का मतलब क्या हो गया? मैक्सिको, और जो है ई का मतलब क्या होगा? यूरोपियन यूनियन, ठीक है। ये जो है यहाँ पे याद कर लेना, ठीक है, मैक्सिको।
ओके, तो यहाँ पे देखिए ये आपका ट्रिक है, मैं एक बार फिर से रिपीट कर दे रही हूँ। गुरुजी सीता अब एफजीआई में जॉब करती है, तो गुरुजी का यहाँ पे Germany, USA, Russia, UK, Japan, India, ठीक है। सीता का क्या हो गया? साउथ अफ्रीका, इंडोनेशिया, तुर्की और ऑस्ट्रेलिया। अब का क्या हो गया यहाँ पे? अर्जेंटीना, ब्राजील। एसएससी का क्या हो गया? सऊदी अरब, साउथ कोरिया और कनाडा। एफसीआई का मतलब क्या हो गया? फ्रांस, चाइना, इटली। और मे का मतलब क्या हो गया यहाँ पे याद कर लो, मैक्सिको, यूरोपीय यूनियन, ठीक है, यूरोपियन यूनियन। तो यहाँ पे हम लोगों ने देखा जी ट्वेंटी में जो है नाइनटीन क्या है देश और एक यहाँ यूरोपीय संघ इसमें शामिल है। ओके, तो ये रही आज के ट्रिक। ट्रिक कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना, और बहुत अच्छी लगी तो जरूर अपने दोस्तों में शेयर करना, ठीक है। चलिए अब अगली ट्रिक के आप यहाँ पे वेट करिए कब आती है आपकी अगली trick. Okay, bye bye, take care, God bless you and thank you so much.